दान के किसानों ने खेती बाड़ी के शुरुवाती दिनों से लेकर अब तक एक लंबा सफर तै किया है बालियों में अनाच के दानों की तादाद बढ़ाने की बहुत जुगत लगाई और धीरे धीरे धान की खेती को बहतर बनाते हुए भारत को दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक बनने में लगातार मदद की है जब हम ऐसे सफर की काम्याबियों और प्लब्धियों का जश्न मनाते हैं तो धान के किसानों के मन में ये विचार तो आता ही होगा कि टेक्नोलजी और नवीनी करण में क्रिशी के अलावा बाकी सभी क्षित्रों में चीजों को करने के तौर तरीके बदल दिये हैं काम को आसान बनाया है और काम करने वालों की सा कुशलता को भी बेहतर बनाया है दूसरी तरफ धान पैदा करना अभी भी सबसे कठिन काम बना हुआ है और इस काम में आने वाली चुनौतियां खत्म होने के बजाए बढ़ती जा रही है और ऐसी ही एक बड़ी चुनौती है अपनी धान की फसल को खतरनाक, जिद्धी और प्रतिरोधक कीटों से बचाना धान के किसान इसके लिए बताय जाने वाले समाधानों को उलट बलट कर और उनके मिश्रण बना कर आसमाते हैं तरहा तरहा के उपाय करना, उनका सर धीरे धीरे कम होते जाना मस्दूरों पर निर्भर रहना, समय का मिलना और बार बार स्प्रे करने का जंजट नतीजा, हिम्मत तूटना, भारी भरकम खर्चों का बोज सेना और आने वाले समय की जिंता हाला कि किसानों के भीतर, जिंदगी में कुछ अलग और बहतर करने की चाहपन अप रही है चाहत से हकीकत तक, एक ऐसा समाधान जो उत्पादकों को सशक्त बना कर अन्य उद्योगों के समकक्ष लाने का प्रयास करे कीट प्रबंधन में एक अबहुत फूर्व प्रगती फसल सुरक्षा के बारम परिक अभ्यासों से आगे अब किसानों को मिलेगा बहतर नियंद्रण और मिलेगी मन की शांती UPL हमेशा से किसान भाईयों के प्रती वचन बद्ध रहा है और अब उनके लिए लेकर आया है दुनिया का पहला नवीन तम दोहरी कारे प्रणाली पर आधारित केवो का असली उद्यमी यानि हमारे किसान भाईयों के लिए केवो का वाकई एक वरदान है इसके साथ उन्हें जो ज्यादा वक्त और जीवन में बेहतर संतुलन मिलेगा उससे वे अपनी धान की फसल का सफल प्रबंधन करने के अलावा अपनी उद्यमी भावना को भी नई बुलंदियों पर ले जा सकते हैं और नए अवसरों का लाब उठा सकते हैं किसानों के लिए है बहुत कुछ केवुका में एक नया एक्टिव इंग्रीडियन्ट है जो न केवल अनूठा है बलके किसानों के लिए उपलंद अन्य विकल्पों से कहीं आगे है यानि किसान एक मॉलिक्यूल से बी पी एच और फुभूरा माहू या भूरा तेला और तनाचेदक पर असरदार नियंतरण और उनका बहतर प्रबंधन कर सकते हैं इसका उपियोग भी आसान है क्योंकि ये दानेदार स्वरूप में आता है ये अपने अंतरब्रवाही और ट्रॉंस लेमिनर एक्शन के साथ तुरंथ काम शुरू करता है और पौधों पर ज्यादा से ज्यादा मात्रा में फैल जाता है ये कीटों पर असरदार नियंतरण करता है बिना प्रतिरोधकता के ये परियावरण के लिए सुरक्षित है और फसल पर बहतरीन फाइटोटॉनिक प्रभाव डालने वाले जीवों के लिए बहुत फाइदेमंद है जिससे उपज भी ज्यादा और बहतर मिलती है इसका सबसे बड़ा फाइदा है कीटों पर लंबे समय तक नियंतरण जिससे हमारे किसान भाईयों का कीमती समय बचता है और वे अपने जिन्दगी में और भी बहुत कुछ कर सकते हैं जिन्दगी में करें और भी बहुत कुछ केवुका के साथ